ipl ऑक्शन से पहले rishabh Pant के चर्चे हर जगह पर हैं, हर सोशल मीडिया पर यही नजर आ रहा है कि ipl का ऑक्शन जब होगा तो उसमें rishabh Pant सबसे महंगे खिलाड़ी के तौर पर नजर आ सकते हैं। इरफान पठान ने भी यही ट्वीट किया है और कहा है कि rishabh Pant जो है वो नए ऐसे खिलाड़ी बनेंगे जिनके नाम ये रिकॉर्ड होगा। हालांकि मिचेल स्टार्क का जो रिकॉर्ड है वो खतरे में है, लेकिन अब बड़ा सवाल ये उठता है कि आखिर क्यों rishabh Pant सबसे महंगे खिलाड़ी के तौर पर नजर आ सकते हैं, क्योंकि इस ऑक्शन में केएल राहुल भी हैं, श्रेयस अय्यर भी हैं और कई बड़े-बड़े खिलाड़ी हैं। तो चलिए हम आपको रिकॉर्ड के जरिए बताने की कोशिश करेंगे कि rishabh Pant क्यों सबसे महंगे खिलाड़ी के तौर पर नजर आएंगे और उसके साथ-साथ हम आपको फॉर्मर क्रिकेटर के रिएक्शन दिखाएंगे और ये भी बताएंगे कि Border-Gavaskar Trophy भी क्या rishabh Pant के दाम ऑक्शन में बढ़ाने के लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकती है। तो चलिए सबसे पहले हम आपको जो है वो स्टैट्स दिखा देते हैं। अगर rishabh Pant का ipl स्टैट देखते हैं तो 111 मैच, 3284 रन, 148 का यहाँ पर स्ट्राइक रेट है और sixes 154 है। अब केएल राहुल का जो स्टैट है वो भी काफ़ी शानदार है, 132 मैच उन्होंने खेले हैं, इसमें 4683 रन बनाए हैं, यहाँ पर स्ट्राइक रेट 134 का है, sixes 187 हैं। वहीं अगर श्रेयस अय्यर की बात करी जाए तो 115 मैच और यहाँ पर 3127 रन, 127 का स्ट्राइक रेट और 113 sixes. केएल राहुल का जो है वो परफॉर्मेंस ipl का काफ़ी ज़्यादा पंत से बेहतर है, लेकिन फिलहाल केएल राहुल टी ट्वेंटी की टीम में नजर नहीं आते हैं, उन्हें ड्रॉप किया गया है। वहीं अगर rishabh Pant की बात करी जाए तो उन्हें Test cricket में प्रेफरेंस दिया गया है और इसी वजह से टी ट्वेंटी अब rishabh Pant को नहीं खिलाया जाता है। एक रीजन ये भी है और दूसरे रीजन की बात करी जाए तो rishabh Pant एक left handed middle order aggressive batsman है, यानी कि मिडिल ऑर्डर में उनका ये स्टैट काफी ज्यादा शानदार है। वहीं अगर केएल राहुल की बात करी जाए तो पंजाब से खेलते हुए और बाकी अलग-अलग ipl की टीमों से खेलते हुए कई बार ओपन कर चुके हैं। अब rishabh Pant की हम बात करते हैं, साल 2018 का सीजन वो सीजन था जहां पर लीडिंग रन गेटर थे सेकंड rishabh Pant, उनसे ऊपर जो है वो केन विलियमसन नजर आ रहे थे और उन्होंने बनाए थे 684 रन। अगर केएल राहुल की बात करी जाए तो वो विराट कोहली के बाद दूसरी, दूसरे ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने Orange Cap जीती है। और श्रेयस अय्यर की बात करी जाए तो कुछ ऐसे रिकॉर्ड उनके नाम पर नजर नहीं आते हैं। अब चलिए फटाफट जो है वो रिएक्शन देख, देखते हैं और उसके बाद आगे वीडियो बढ़ाते हैं। सबसे पहला रिएक्शन ये है कि no one has stats like him in ipl, also Rishabh Pant bats in middle order, he deserves every single penny. इसके बाद एक और रिएक्शन आता है, come to CSK buddy, be our next Thala. अब एक और जो है वो रिएक्शन है और ये काफी ज्यादा शानदार है। वो लिख रहे हैं कि we all know it was not about money, it was for better team environment and good coach administrator. Don't take tension, you will create record for the most valuable player of IPL more than 25 crore. अब वो ये भी कह रहे हैं कि पंत डिस्ट्रक्टिव बैटर भी हैं, ग्रेट wicketkeeper भी हैं और captain भी हैं, जो उन्हें बनाता है ipl का सबसे महंगा खिलाड़ी।
24 और 25 तारीख को ऑक्शन होगा और ये सऊदी अरब में ऑक्शन होगा। अब इसकी शुरुआत जो है वो Rishabh Pant, जॉस बटलर और होगी श्रेयस अय्यर से। चार टीमें रहेंगी, पंजाब किंग्स 110 करोड़, आरसीबी तिरासी करोड़, उसके बाद डीसी तिहत्तर करोड़ और एलएसजी 69 करोड़। तो पैसा इन टीमों के पास अच्छा खासा रहने वाला है। और आपको ये भी बता दें कि अगर इंडियन cricket हिस्ट्री की बात करें तो सबसे महंगी खिलाड़ी के तौर पर ईशान किशन बिके हैं, जिन्हें मुंबई इंडियंस ने पंद्रह दशमलव दो पाँच करोड़ में खरीदा था। हालांकि ट्रेड और रिटेंशंस में इससे ज़्यादा पैसे खिलाड़ियों को मिल चुके हैं, लेकिन ऑक्शन में इससे ज़्यादा किसी इंडियन खिलाड़ी को पैसे नहीं मिले हैं। तो अगर जो Rishabh Pant है वो 15 करोड़, पंद्रह दशमलव दो पाँच करोड़ से ज़्यादा में बिक जाते हैं तो ये रिकॉर्ड ऑटोमेटिकली पंत के नाम पर जुड़ जाएगा। हालांकि ये कहा जा रहा है कि इससे ज़्यादा ही पैसे जो है वो Rishabh Pant को मिलेंगे। अब क्या Border-Gavaskar Trophy इसमें कोई बड़ा किरदार निभा सकती है? तो ये भी हम आपको बता दें कि Border-Gavaskar Trophy का पहला मैच 22 नवंबर को होगा, 24 नवंबर को ऑक्शन होगा। अगर पंत के बल्ले से एक अच्छी परफॉर्मेंस आ जाती है तो फिर ये कंफर्म हो जाएगा कि Rishabh Pant को जो है वो 25 करोड़ 30 करोड़ आसानी से मिल सकते हैं। तीन और ऐसे रीज़न हैं जो Rishabh Pant को और ज़्यादा महंगा खिलाड़ी बनाते हैं। पहला है कि उन्होंने इंटरनेशनल cricket में जिस तरह का कमबैक करा, दूसरा जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप चैंपियन का टैग उनके साथ जुड़ा है और Test cricket में भी उनका कमबैक उतना ही ज़्यादा शानदार रहा है। अब एक बड़ा स्टेटमेंट Sunil Gavaskar की तरफ से आ रहा है। उनका ये मानना है कि Rishabh Pant जो है वो वापस दिल्ली कैपिटल्स में जा सकते हैं। हालांकि Rishabh Pant ने इसको लेकर ट्वीट कर दिया और क्लैरिफाई कर दिया है कि भाई ऐसा होना फिलहाल मुश्किल नजर आ रहा है। क्या कह रहे हैं Sunil Gavaskar, एक बार हम वो देख लेते हैं। उनका कहना है, sometimes when a player is to be retained there is talk between the player and franchisee about the fees that is expected. As you can see, some of the players who have been retained by the franchisee, they have gone for the more than what the number one retention fee would have been. Maybe there was some disagreement over the fees. लेकिन इसके बाद जब ये वीडियो वायरल होता है, जब ये जो खबरें हैं वायरल होती हैं, तो उसके बाद Rishabh Pant जवाब भी देते हैं। वो कहते हैं कि my retention wasn't about the money for sure that I can say. तो फिलहाल Rishabh Pant जो है वो पैसे के लिए टीम नहीं छोड़ रहे हैं, ये कंफर्म हो चुका है। तो किस टीम में Rishabh Pant जाएंगे, ये एक बड़ा सवाल लगातार बना हुआ है। चेन्नई के पास हालांकि पैसे कम है, 55 करोड़ का पर्स है, लेकिन उसके बाद भी लोग कह रहे हैं कि पंत को चेन्नई अपनी टीम में ला सकती है। पंजाब भी नंबर वन पर 110 करोड़ के पर्स के साथ नजर आ रही है। तो दो सवाल, पहला सवाल ये कि Rishabh Pant अगर ऑक्शन में जाएंगे तो क्या वो 25 करोड़ तक पहुंच पाएंगे या फिर उससे ज्यादा उनको मिल पाएगा, और दूसरा सवाल ये कि Rishabh Pant अगर ऑक्शन में जा ही रहे हैं तो कौन सी टीम में खेलते हुए नजर आएंगे, क्या वो पंजाब होगी, क्या वो लखनऊ होगी और क्या वो होगी आरसीबी। कमेंट करके आप बता सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कर सकते हैं।